Algo trading through option buying with very low capital, आज का टॉपिक ये है, यानी आप किस तरीके से algo trading कर सकते हैं option buying के थ्रू kam capital के साथ या कम पैसे के साथ। जब मैं कम पैसा बोल रहा हूँ तो कितने रुपए की मैं बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, इस रेंज में बात कर रहा हूँ। वैसे ये जब kam capital की बात कर रहा हूँ तो आप पाँच सौ रुपये से भी आप ट्राई करके शुरू कर सकते हैं। तो ये आज पूरा मैं आपको दो स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ, बिल्कुल एकदम पूरे स्क्रीन पे उसका पूरा बैक टेस्ट करके। एक आपको मैं बैंक निफ्टी में बताऊंगा, एक मैं फिन निफ्टी में बताऊंगा। मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, कुछ समय से मैं टेस्ट कर रहा हूँ, सारे टेस्ट रिजल्ट भी मैं आपके सामने रखूँगा। तो आइए मेरी स्क्रीन पे आते हैं। तो यहाँ पे आ, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ Algo Test के साथ। बाय the way मैंने Algo Test के बहुत सारे वीडियो बनाए हैं पास्ट में भी कि Algo Test किस तरह से यूज़ करना है, किस तरह से ये अपने ब्रोकर्स के साथ इंटीग्रेट होता है, किस तरह से आप इसमें option buying selling की strategies बना सकते हैं, किस तरह से उनका एग्जीक्यूशन सेटअप कर सकते हैं, वो सब के लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो अगर आप वहाँ से शुरू करना चाहते हैं Algo Test के एनवायरनमेंट को, इनकी वेबसाइट को समझने के लिए, तो आप वहाँ से शुरू करें। ये जो है इसमें मैं आपको स्ट्रेट जो है वो स्ट्रेटजी बनाने के ऊपर मैं लेके जाऊंगा। तो आप लॉगिन करने के बाद आप ये मेन Algo Test पे आएंगे। आप यहाँ पे ये न्यू स्ट्रेटजी से आप स्ट्रेटजी बनाना शुरू कर सकते हैं। आपके ये इस पेज पे आएंगे, लेकिन मैंने ऑलरेडी स्ट्रेटजी बनाई हुई है। तो मैं जो है सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ ये स्ट्रेटजी नंबर वन, और ये स्ट्रेटजी जो है ये आपके लिए मैं बना रहा हूँ। देखिए कुछ स्पेसिफिक चीज़ें जो मैंने इसमें सेट की हैं वो मैं आपको कवर करने वाला हूँ। तो सबसे पहली जो चीज़ है ये मेरी फर्स्ट स्ट्रेटजी है जो कि मैं बना रहा हूँ फिन निफ्टी पे। मैं सेकंड स्ट्रेटजी जो मैं बनाऊँगा वो मैं बनाऊँगा बैंक निफ्टी पे, ठीक है। तो ये पहली फिन निफ्टी वाली जो स्ट्रेटजी है वो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा जो एंट्री टाइम जो है वो नाइन सिक्सटीन या सुबह नौ बज के सोलह मिनट रखना है, यानी मार्केट खुलने के एक मिनट के अंदर जो है वो ये स्ट्रेटजी लॉन्च हो जाएगी। और हमने बिल्कुल ऑलमोस्ट थ्री थर्टी से जस्ट पहले यानी दो मिनट पहले हमने एग्जिट करना है। तो ये स्ट्रेटजी पूरे दिन चलने वाली है और ये स्ट्रेटजी हम इंट्राडे के लिए चलाएंगे। तो ये तो हमारा जो है ये इनिशियल बेसिक सेटअप जो है वो हो गया है। अब हम बात करते हैं कि स्ट्रेटजी में हम क्या करने वाले हैं। तो इस स्ट्रेटजी में दो लेग्स बनेंगे, देखिए ये लेग वन और लेग टू। तो इसमें मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं कि हम करने क्या वाले हैं। हम काफ़ी आउट ऑफ द वे जाके हम कॉल और पुट जो है वो बाय करने वाले हैं। देखिए एक हम कॉल बाय करेंगे और एक हम पुट बाय करेंगे, ठीक है। ये हम वीकली में बाय करेंगे और हम फिन निफ्टी में हैं तो हम ऐसा प्रीमियम बाय करेंगे, मतलब हम इतने इतने ओटीएम हम जाएंगे कि जहां पे पाँच रुपए के आसपास का क्लोजेस्ट टू पाँच रुपए जो भी हमको प्रीमियम हो, क्लोजेस्ट टू पाँच रुपए वो हम बाय करेंगे। इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको ऐसा ब्रोकर जो जो है वो यूज़ करें जो आपको ओटीएम बाय करने का ऑप्शन देता है। और स्पेसिफिकली इसमें भी मैं आपको मैं बता दूं कि अगर आप इसमें जो है वो ऑनलाइन ऊपर इंट्राडे अगर आप रखेंगे तो आपको बहुत सारे ब्रोकर्स ओटीएम बाय आपको अलाउड कर देते हैं अगर आप इंट्राडे का ट्रेड होता है तो। अगर आपका ट्रेड जो है पोजिशनल होगा या बीटीएसटी होगा तो बहुत सारे ब्रोकर्स आपको बहुत ज़्यादा बाहर जाके बाय नहीं करने देते हैं। तो ये ध्यान रखें, अगर आपका इंट्राडे होगा तो आप बाहर जाके जो है वो काफ़ी लो प्राइस वाले या ओटीएम जो है वो आप बाय कर सकते हैं। तो हमको जो है यहाँ करना क्या है, हमने बोला है कि नौ सोलह पे नाइन सिक्सटीन जो टाइम है उस पे हमको ये जो जो प्रीमियम है, जो भी अपना स्ट्राइक प्राइस है पाँच रुपये वाला, उसको हमको जो है वो पकड़ के बैठ जाना है। और उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको मोमेंटम देखना है, ठीक है। और वो वो मोमेंटम आपको कितना देखना है वो आप समझिए, ये है सिंपल मोमेंटम। और जब हंड्रेड परसेंट का मोमेंटम आ जाए इस प्रीमियम वाले में, इस इसका मतलब समझिए क्या हुआ कि जब पाँच रुपये वाला जो है प्रीमियम वो भागकर अगर दस रुपये पे चला जाए, ये देखिए ये बाइंग वाला ट्रेड है, कॉल साइड भी सेम है, पुट साइड भी सेम है। पाँच पाँच रुपए का मान लीजिए हमने बाय किया, क्लोजेस्ट टू फाइव, हो सकता है आपको चार पे मिले, हो सकता है आपको छः पे मिले, जिस भी रेंज में आपको मिल रहा है, लेकिन हम पाँच के आसपास का बाय कर रहे हैं। अब जब मोमेंटम आता है मार्केट में आपके फेवर में, तो पाँच वाला जब बढ़ के दस पे चला जाए, जब हंड्रेड परसेंट का आपको मोमेंटम मिल जाए तब आप इस ट्रेड में घुसेंगे, अदरवाइज इस ट्रेड में आप नहीं घुसेंगे, ठीक है। ये पहली कंडीशन हो गई। अब आप ट्रेड में घुस गए, मान लीजिए कि आपको पाँच की बजाय वो दस वाला जो है वो मूव होके दस पे आ गया, तो आप उस ट्रेड में घुस गए, आपने दस रुपए के आसपास में बाय कर लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट जो कंडीशन है वो है आपकी उसका स्टॉप लॉस। तो अब स्टॉप लॉस हम रख रहे हैं सिक्सटी परसेंट का, ठीक है, यानी वो पाँच का बढ़ के दस में आ गया, यानी आपकी साइड का मोमेंटम कंफर्म हो गया, बहुत स्ट्रांग मोमेंटम, तब आपने वो बाय किया। लेकिन अगर वो ड्रॉप होके फिर साठ परसेंट ड्रॉप हो जाता है, यानी वो गिर के चार रुपए पे आ जाता है, तो आप उससे एग्जिट कर जाएंगे। ये हमारा स्टॉप लॉस है। और अगर फिर से मोमेंटम आया, फिर से मोमेंटम आया कि ये पाँच रुपए वाला अगर जो है हंड्रेड परसेंट बढ़ गया, यानी कि फिर से दस रुपये अगर चला गया, तो हम फिर से एंटर कर जाएंगे और ऐसी एंट्री हम दिन में चार बार ले सकते हैं। तो ये री मोमेंटम री एंट्री है जो हम चार बार ले सकते हैं। तो ये हमारी जो है ये बेसिक सिचुएशन है। बिल्कुल इसी तरह से हम जो है ये पुट वाले साइड भी हम एग्जैक्टली सेम चीज़ कर रहे हैं। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि हम पुट में बाय कर रहे हैं वीकली में, क्लोजेस्ट प्रीमियम जो है पाँच वाले को हम ट्रैक कर रहे हैं, और जब उसका मोमेंटम हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, यानी वो पाँच रुपये के आसपास वाली चीज़ जो है, जो जो प्रीमियम आपने बाय किया है उसका प्रीमियम जब डबल हो जाएगा तब आप बाय करेंगे, यानी आपकी साइड का मोमेंटम कंफर्म हो गया तब हम बाय करेंगे और हम 60 परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे। अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ तो हम फिर से दोबारा देखेंगे कि अगर मोमेंटम फिर से जनरेट हो रहा है तो हम फिर से एंट्री करेंगे और ये एंट्री हम दिन में चार बार कर सकते हैं। अगर फिर से उतना मोमेंटम नहीं आया तो एंट्री नहीं होगी। तो ये दोनों साइड की सिचुएशन जो है वो आपके सामने यहाँ पे जो है क्लियर हो गई है। अब इस चीज़ को हम क्या करेंगे, अब इस चीज़ को हम यहाँ पे बैक टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी बना ली। अब मैं बैक टेस्ट जो है वो कहाँ से कहाँ कर रहा हूँ, आप, आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि मैं इसको बैक टेस्ट कर रहा हूँ। आज जो है वो 14 मई 2024 है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं पिछले एक साल यानी 14 मई 23 से लेकर 14 मई 24, एक साल के लिए इसको मैं बैक टेस्ट कर रहा हूँ। आप अगर Algo Test में आ, मेरे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको जो है वो जब भी आप क्रेडिट बाय करेंगे तो आपको 25% एक्स्ट्रा क्रेडिट मिलते हैं और आपके अकाउंट में हर हफ्ते आपको 25 बैक टेस्ट फ्री मिलते हैं, ये ध्यान रखिए। तो आप पूरे वो 25 बैक टेस्ट आप हमेशा यूज़ करें, चीज़ों को अपनी स्ट्रेटजी को कंटिन्यूस जो है वो बैक टेस्ट करते रहें। तो आइए हम यहाँ पे बैक टेस्ट करते हैं। तो ये हम बैक टेस्ट पे क्लिक करते हैं, हमारा बैक टेस्ट जो है वो रन हो रहा है और ये हमको बताएगा कि हमारा इसमें प्रॉफिट है कि लॉस है। देखिए ये हमारा जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बता रहा है। आपको अंडरलाइंग वैल्यू भी देखनी है तो आप इस पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अंडरलाइंग वैल्यू भी आपको दिख जाएगी। मैं इसको नॉर्मली नहीं देखता हूँ, मैं अपने प्रॉफिट एंड लॉस पे जो है वो ध्यान रखता हूँ। तो देखिए शुरू में यहाँ पे थोड़ा सा लॉस आया, फिर प्रॉफिट। तो ये स्ट्रेटजी ऐसी है कि आप बहुत ज़्यादा बाहर बाय कर रहे हैं, ज़्यादा समय ये होगा कि आपके स्टॉप लॉसेस हिट होंगे, ये ध्यान रखना। मैं फिर आपको बता रहा हूँ, कई लोग एक हफ्ते के लिए टेस्ट करते हैं और बोलते हैं सर जो रिजल्ट हमको बैक टेस्टिंग में आ रहा था वो हमको रियल में नहीं मिल रहा है। तो रियल में आपको ओवर द पीरियड, अभी आप देखिए ये देखिए ज़ीरो से शुरू हुआ है और ये शुरू हुआ है देखिए 16 मई से, और 16 मई से लेकर आप अगर 20 जून तक देखिए आपको ये लॉस आता दिख रहा है, यानी एक महीने तक आपको एक्चुअली इसमें लॉस दिख रहा है, लेकिन जब प्रॉफिट आया तो आपको ऊपर ले गया। और देखिए ये ओवर द पीरियड धीरे धीरे ये देखिए कि बड़ा प्रॉफिट, फिर आप देखेंगे तो साल का एंड जो है वो आपको यहाँ पे ते, तेरह हज़ार कुछ का प्रॉफिट दिख रहा है। अब हम इसको नीचे भी जाते हैं, अब ड्रॉडाउन भी देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक, ये आपको ध्यान रखना है। ड्रॉडाउन्स जो हैं वो आपके लंबे हो सकते हैं, आपको ड्रॉडाउन्स को कम करना है, वो कैसे वो भी आगे मैं डिस्कस करता हूँ। तो ये सारा जो है आपको यहाँ पे और आप देख सकते हैं। अब देखिए मैं जो बात कर रहा था कि ये क्यों low capital वाली है, तो ये आपको मार्जिन रिक्वायरमेंट आपकी जो है वो आपको यहाँ पे हमको टेस्ट करनी है। तो उसके लिए हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हम जो है कैलकुलेट कर लेते हैं। और इस स्ट्रेटजी के लिए देखिए मार्जिन कितना है, सिर्फ तीन सौ बहत्तर रुपये मार्जिन है। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ पाँच रुपये का जब डबल होगा तो दस रुपये के आसपास का प्राइस में हम लॉट बाय कर रहे हैं, एक कॉल का और एक पुट का। तो दोनों को मिला के जो है वो हमारा एक लॉट बाय, एक कॉल का और एक पुट का बाय करने में हमको सिर्फ तीन सौ बहत्तर रुपये लग रहे हैं। तो आप एक लॉट बाय कर रहे हैं तो चार सौ रुपये के अंदर हो जाएगा, दस लॉट बाय कर रहे हैं तो चार हज़ार के अंदर अंदर हो जाएगा, और सौ लॉट अगर आप बाय कर रहे हैं तो चालीस हज़ार के अंदर अंदर हो जाएगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको पता होनी चाहिए। दूसरा जो है यहाँ पे ये टैक्सेस वगैरह जो है वो मैं ऐड कर रहा हूँ, जो भी हमारे गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं। ये ब्रोकरेज मैं ज़ीरो रखता हूँ क्योंकि मेरा मानना है कि जब आप छोटे अमाउंट के साथ आप ट्रेड कर रहे हैं तो तो इंडिया में कई ऐसे ब्रोकर्स हैं जो ज़ीरो ब्रोकरेज पे आपको अलाउ करते हैं, जैसे Finvasia वगैरह, आप चाहें तो वो यूज़ कर सकते हैं, रिकमेंडेशन नहीं है, आपकी अपनी मर्जी है। आप चाहें तो पेड वाला यूज़ करें, चाहें तो फ्री वाला यूज़ करें, जो आपको ब्रोकरेज फ्री देता है। लेकिन यहाँ मैं ब्रोकरेज को मैं ज़ीरो रख रहा हूँ, टैक्सेस वगैरह जितने लगते हैं वो पूरे में डाल रहा हूँ। और स्लिपेजेस बहुत लोग बोलते हैं कि सर आप पॉइंट फाइव डालते हो उतने में नहीं होता, तो मैं स्लिपेजेस आपके लिए मैं दो परसेंट स्लिपेज करके मैं कैलकुलेट करता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ टोटल जो है वो आपको दस हज़ार दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें इशू क्या है कि आप नीचे देखेंगे तो ये ड्रॉडाउन्स वाले जो डेज हैं, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसका मतलब समझिए, ड्यूरेशन ऑफ मैक्सिमम ड्रॉडाउन, कि अगर आपका नेगेटिव मतलब आपका समय नुकसान वाला चल रहा है तो कितने दिन कंटिन्यूस आप नुकसान में रह सकते हैं। तो ये देखिए इक्यासी दिन लगभग, यानी तीन महीने तक आप कंटिन्यूस लॉस में जा सकते हैं। हम ग्राफ में देखते हैं कहाँ पे, तो देखिए ये जो ग्राफ है, देखिए ये पहले ड्रॉडाउन हुआ, रिकवर हुआ, ड्रॉडाउन हुआ, रिकवर हुआ। ये यहाँ से लेकर देखिए आप ड्रॉडाउन जो है ये मैक्सिमम ड्रॉडाउन आपका यहाँ पे आया है, ये देखिए आठ सौ नौ रुपये का, और यहाँ पे भी आप देखेंगे तो ये मैक्सिमम ड्रॉडाउन दो हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपये का। तो ऐसे लंबे ड्रॉडाउन्स आ सकते हैं, लेकिन ये ड्रॉडाउन की रिकवरी जब होती है देखिए तो एकदम सीधा, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग रिकवरी। अब ये ड्रॉडाउन कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम अलग-अलग दिन के लिए चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ ये वीकडेज जो है वो ऐसे रखते हैं, मान लें हम सबसे पहले चेक करते हैं, इसको इस तरह से खींच लेते हैं, यहाँ पे हमारी नज़र रहेगी कि ये अमाउंट कैसे चेंज होता है, हम हर दिन के लिए चेक करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मंडे देखिए हमारा टोटल यहाँ पे कितना था, ये सारे मैंने सेलेक्ट किए तो टोटल था ये दो परसेंट स्लिपेजेस के साथ टैक्स निकाल के हमारा जो है टोटल एक साल का, ये एक साल का ध्यान रखिए। और आप पैसा कितना लगा रहे हैं, थ्री सेवेंटी टू रुपीज़, यानी चार सौ रुपये मोटा मोटा आप मान लीजिए। और तो एक साल में आपका जो अमाउंट बनता है वो दस हज़ार बनता है, ठीक है। लेकिन ये पाँचों दिन, अगर हम सिर्फ एक दिन मंडे को सिर्फ चलाते हैं आप देखिए, तो ये स्ट्रेटजी आपको छः हज़ार उस दस हज़ार में से छः हज़ार जो है वो आपको सिर्फ एक दिन ही दे रही है। ट्यूसडे को हम चेक करें तो ट्यूसडे को छः हज़ार छः सौ बन रहा है। वेडनेसडे को चेक करें तो वेडनेसडे को ये लॉस दे रही है। थर्सडे को चेक करें ये स्ट्रेटजी थर्सडे को लॉस दे रही है। फ्राइडे को ये चेक करें स्ट्रेटजी तो फ्राइडे को भी लॉस दे रही है। यानी ये स्ट्रेटजी वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे, ये स्ट्रेटजी फिन निफ्टी की है और हमारी फिन निफ्टी की एक्सपायरी आपको पता है ट्यूसडे को होती है। तो ये स्ट्रेटजी मंडे और ट्यूसडे को प्रॉफिट दे रही है और वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे देखे तीनों दिन सेलेक्ट किए, ये हमको लॉस दे रही है। लेकिन अगर हम इन तीनों को हटा के और हम सिर्फ ट्यूसडे और मंडे को अगर हम रन करते हैं तो आप देखेंगे कि लगभग तेरह हज़ार का प्रॉफिट आपको ये स्ट्रेटजी दे रही है। अब इस स्ट्रेटजी को आप जो है वो सेव कर सकते हैं और इस स्ट्रेटजी को आप सोमवार को और मंगलवार को चला सकते हैं। पॉइंट नंबर वन ये आपके सामने क्लियर हो गया। तो ये एक स्ट्रेटजी आप दो दिन चला सकते हैं, तीन दिन जो वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे है उस दिन आप कोई दूसरी स्ट्रेटजी बना के चला सकते हैं। ये हमारी स्ट्रेटजी नंबर वन हो गई जो फिन निफ्टी पे। अब मैं आपको दूसरी स्ट्रेटजी बनाऊंगा जो बैंक निफ्टी पे है और फिर इन दोनों को हम कंबाइन करके इसका एक पोर्टफोलियो बनाएंगे और उसके डेज ऑप्टिमाइज करेंगे। उससे आप पूरे पांचों दिन स्ट्रेटजी आप चला पाएंगे और आपका प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज कर पाएंगे। तो पहले हम आते हैं हमारी दूसरी स्ट्रेटजी पे जो बिल्कुल इसी तरह की है, लेकिन हमने उसको एग्जीक्यूट किया है बैंक निफ्टी पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इंडेक्स हमारा बैंक निफ्टी है, बाकी हमने इसमें कोई चेंज नहीं किया है। ये टाइम हमने जो दूसरी में रखा था नौ सोलह से लेकर तीन अट्ठाईस तक और वही इंट्राडे। नीचे अगर हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वही हम कॉल बाय कर रहे हैं वीकली में ही, लेकिन बैंक निफ्टी में क्योंकि प्राइस हमारा ज़्यादा होता है तो हम दस रुपये का क्लोजेस्ट प्रीमियम हम ले रहे हैं। बस यही एक चेंज हम कर रहे हैं उस स्ट्रेटजी से, बाकी हर चीज़ सेम है। हमारा सिंपल मोमेंटम हम दस पे रख रहे हैं, स्टॉप लॉस साठ परसेंट पे रख रहे हैं और चार बार री एंट्री, सेम वही चार री एंट्री, साठ परसेंट पे स्टॉप लॉस, हंड्रेड परसेंट पे जब मोमेंटम आता है तब हम एंटर कर रहे हैं। यानी कि जब दस रुपये वाला सौ परसेंट मोमेंटम ले लेगा, यानी बीस रुपये के आसपास मूव करके आ जाएगा, तब हम उसमें एंटर होंगे और सिक्सटी परसेंट का हमारा स्टॉप लॉस लगेगा। ये हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, शायद मैं पिछले वाले में बताना भूल गया, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हमारा वन ऑन वन ही रहेगा। यानी अगर हमारे फेवर में प्राइस एक एक रुपये मूव हो रहा है तो हम जो है वो एक एक के हिसाब से हमारा स्टॉप लॉस जो है वो मूव करते जाएंगे। दोनों साइड यही है। शायद पिछले वाले में मैं आपको बताना भूल गया था, तो ये पिछले वाले में भी आपको यही ध्यान रखना है। ये देखिए मैं पिछले वाला जो है ये फिन निफ्टी वाला भी देखेंगे तो यहाँ पे भी ये वन बाय वन है। सेम हमारा जो ये बैंक निफ्टी वाला है इसमें भी वन बाय वन है। दोनों में सिर्फ फ़र्क जो है वो है सिर्फ ये क्लोजेस्ट प्रीमियम का। बैंक निफ्टी में हम दस रुपये रख रहे हैं। बाय the way मैं आपको बता दूं कि इनके अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए हो इन दोनों स्ट्रेटजी के, तो पीडीएफ आप कमेंट में मेरे से मांग सकते हैं, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन मैं आपको फिर बता दूं कि ये स्ट्रेटजी मैं आपको सिर्फ सिखाने के तरीके से बना रहा हूं। आप प्लीज़ खुद अपने हिसाब से चीज़ें चेंज करके टेस्ट करें। ये मैंने अपने हिसाब से टेस्ट करके बनाई है जो मुझे ठीक लग रहा है। आप प्लीज़ इसे ब्लाइंडली फॉलो मत करें, मेरी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। आप खुद इसको बैक टेस्ट करें और इसको सीखने के लिए यूज़ करें, प्लीज़ ऐसे कैसा फॉलो ना करें, ठीक है। तो अब इस बैंक निफ्टी की स्ट्रेटजी को भी हम बैक टेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे और इसके रिजल्ट देखते हैं क्या रिजल्ट आते हैं।
तो ये देखिए बैक टेस्ट करके ये रिजल्ट हमारे आ गए हैं। यहाँ पे भी लगभग 6000 के आसपास का प्रॉफिट दिखा रहा है और हम यहाँ पे भी दो परसेंट के स्लिपेजेस जो हैं वो डाल देते हैं हम। और तो आपने देखा ये टैक्स भी मैंने लगा लिया है, ब्रोकरेज मैंने ज़ीरो ही रखा है। ये एक साल के लिए बैक टेस्ट किया है, ज़्यादातर महीने प्रॉफिट में है, एक दो तीन महीने जो है वो लॉस वाले हैं। और इस स्ट्रेटजी का भी यहाँ पे चार हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये ये स्लिपेजेस के साथ आ रहा है। अगर मैं स्लिपेजेस हटा देता हूँ तो छः हज़ार तीन सौ आता है, लेकिन दो परसेंट स्लिपेजेस हम मान सकते हैं। नॉर्मली मैं तो पॉइंट फाइव वन ही मानता हूँ, लेकिन सब लोग बोलते हैं सर स्लिपेजेस बढ़ाओ, दो परसेंट तक आ जाता है। तो ये दो परसेंट स्लिपेजेस भी मैं डाल के जो है वो मैं टेस्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको अब इसको हम फिर से हमारे वीक डेज में हम चेक करते हैं। हम हमारे हर वीक डे के लिए इसको फिर से चेक करते हैं कि ये जो चार हज़ार सात सौ जो आ रहा था उसमें से कौन से वीक डे प्रॉफिटेबल है कौन से नहीं। तो ये देखिए ये मंडे जो है वो हमारे लिए प्रॉफिटेबल है दो हज़ार पाँच सौ। हम ट्यूसडे चेक करते हैं, ट्यूसडे हमारा लॉस वाला डे है बैंक निफ्टी के लिए, ध्यान रखिए बैंक निफ्टी का है ट्यूसडे लॉस वाला डे है। एक्सपायरी वाला हमारा जो डे हम चेक करें तो वेडनेसडे हमारा प्रॉफिटेबल डे है। थर्सडे चेक करें, थर्सडे लॉस वाला डे है, फ्राइडे भी लॉस वाला। तो फ्राइडे, ट्यूसडे और थर्सडे ये हमारे लॉस वाले दिन हैं और हमारा मंडे और वेडनेसडे प्रॉफिट वाला दिन है। तो अगर हम ऐसे चेक करें तो आप इस स्ट्रेटजी को सिर्फ मंडे और वेडनेसडे दो दिन चलाएंगे तो आपको ये ओवरऑल जो है दो परसेंट स्लिपेजेस के बाद भी आपको अच्छा प्रॉफिट देगी। अब इसमें आप अपना मार्जिन कैलकुलेट करेंगे अगर आप, तो देखेंगे सिर्फ मार्जिन तीन सौ रुपये से भी कम है। तो आपने जो पहली फिन निफ्टी वाली स्ट्रेटजी की उसमें भी एक एक लॉट का आपको मार्जिन तीन सौ पचहत्तर के आसपास था, तो मैं चार सौ मान लेता हूँ, और यहाँ पे मार्जिन जो है वो दो सौ चौरानवे में तीन सौ रुपये मान लेता हूँ। तो उसमें चार सौ, इसमें तीन सौ मार्जिन, तो इतने लो मार्जिन से आप ट्रेड कर सकते हैं। और इसमें सारे चार्जेस निकाल के दो परसेंट स्लिपेजेस लगा के भी आपको साल के एंड में प्रॉफिट आपको मिलता है। अब इसको मैं एक चीज़ और मैं एक फीचर आपको बताना चाहता हूँ कि इनको आप कंबाइंड करके किस तरीके से ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। उसके लिए मैं एक ये, ये पोर्टफोलियो वाला आपको यहाँ पे टॉप में आपको ये देखिए ये पोर्टफोलियो का लिंक मिल रहा है। ये एक नया फीचर है, आप इसको समझिए। मैं यहाँ पे मान लीजिए मैं ये नया पोर्टफोलियो बनाता हूँ जिसमें मुझे ये दो जो अभी मैंने जो है लो मार्जिन वाली ये जो स्ट्रेटजी मैंने बनाई है इसका मैं नाम दे देता हूँ low margin fin and bank Nifty. तो इसमें मैं ये दो strategies को लेके मैं ये पोर्टफोलियो बनाता हूँ। अब इस पोर्टफोलियो का मतलब क्या हुआ, मैं Algo Test को ये बोल रहा हूँ कि भाई ये मैंने दो स्ट्रेटजी बनाई है, इसको मुझे प्लीज़ रन करके बताओ कि किस दिन में कौन सी स्ट्रेटजी मैं रन करूं कि मुझे मैक्सिमम आउटपुट मिले। अब एम क्या है आपका वो आपको समझना है। तो अभी जैसे मैं ये पोर्टफोलियो है, इस पोर्टफोलियो को एक बार मैं रन करता हूँ। पहले हम इस पोर्टफोलियो को रन करके इसका जो आउटपुट है वो ये स्टोर करता है और फिर हम उस पर ऑप्टिमाइजेशन लगाते हैं कि भाई आपको क्या चाहिए, क्या आपको मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए या आपको सबसे रिड्यूस जो है वो ड्रॉडाउन चाहिए। तो देखिए ये आपका जो है एक बार आपने ये पाँचों दिन रन करके देख लिया और इसका दोनों का मिला के जो चार्ट है वो आपके सामने ये एक मिला के चार्ट आया है। और ये बोल रहा है कि अगर आप इसको दोनों को रन करेंगे तो आप एक साल में लगभग कितना बीस हज़ार के आसपास का मोटा मोटा ये आपको ग्राफ में प्रॉफिट जो है वो दिखा रहा है। ये देखिए उन्नीस हज़ार छः सौ कुछ आपको प्रॉफिट दिखा रहा है। अब हम इसको बोलते हैं कि हमको इसको ऑप्टिमाइज़ करना है। तो ये देखिए ये नीचे आपको ऑप्टिमाइज़ वाला जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर हम ये ड्रॉप डाउन पे हम क्लिक करते हैं। अब ऑप्टिमाइज़ में आप क्या चीज़ ऑप्टिमाइज़ करना चाहते हैं, क्या आप अपना विन रेट ऑप्टिमाइज़ करना चाहते हैं या आपका मार्क टू मार्केट जो प्रॉफिट है वो ऑप्टिमाइज़ करना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि ड्रॉडाउन जो है वो सबसे आ, कम आए, या आपको ड्रॉडाउन के अगेंस्ट रिटर्न सबसे बेटर मिले। तो मान लीजिए मैं इसमें से रिटर्न के लिए मैं इसको ऑप्टिमाइज़ करता हूँ। और आप हर दिन कितनी स्ट्रेटजी चलाना चाहते हैं, जैसे बाय डिफ़ॉल्ट ये बोलता है या तो एक या एक से कम स्ट्रेटजी चलाओ, तो अपनी दो है तो मैं उसको बोलना चाहता हूँ कि भाई तुम चाहो तो दोनों चलाओ। तो उसमें मैं एक काम करता हूँ, इसमें मैं सब में मैं दो दो ऐड कर लेता हूँ। ये थोड़ा सा टीडीएस काम है क्योंकि ये मैं Algo Test को बोलना चाहूँगा कि भाई प्लीज़ अगर इसको चेंज कर सकते हैं, एक साथ अगर सबको दो कर सकते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है। तो ये सबको मैंने एक से बढ़ा के दो कर दिया है कि भाई आप चाहें तो दो स्ट्रेटजी आप एक साथ रन कर सकते हैं। और अब मैं ये ऑप्टिमाइजेशन स्टार्ट करता हूँ। तो अभी ये जो है ये हर दिन स्ट्रेटजी को ऑप्टिमाइज करके आपको बताएगा कि किस दिन आपको ये कौन सी स्ट्रेटजी चलानी चाहिए। तो इसने ये ऑप्टिमाइज किया, अब हम ऑप्टिमाइज पोर्टफोलियो देखते हैं। तो अब देखिए इसने ऑप्टिमाइज करके हमको बताया कि आपकी जो बैंक निफ्टी वाली जो स्ट्रेटजी है वो ट्यूसडे के छोड़ के बाकी सारे दिन आप चलाइए, और फिन निफ्टी वाली स्ट्रेटजी जो है वो मंडे और ट्यूसडे को चलाइए। ये आपको ऑप्टिमम रिजल्ट देगी। और ऑप्टिमम रिजल्ट किस चीज़ के लिए, यही मैं बता रहा हूँ आपको ध्यान रखना है कि आपको किस चीज़ के लिए, आपको क्या मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए, आपको जो है वो मैक्सिमम ड्रॉडाउन के अगेंस्ट आपको ऑप्टिमाइज करना है, यानी आपका ड्रॉडाउन कम हो या आपके विन रेट बढ़ाएं। तो आप ये अलग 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 टेस्ट करें और उसके हिसाब से आप जो बना सकते हैं। ये मैंने जो है मैक्सिमम ड्रॉडाउन के अगेंस्ट रिटर्न को ऑप्टिमाइज़ किया है। तो मतलब इसका मतलब ये हुआ कि मुझे रिटर्न भी अच्छा मिले लेकिन ड्रॉडाउन सबसे कम हो, दोनों को मिला के जो है वो ऑप्टिमाइज़ किया है। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये पहले 19,600 आ रहा था, अभी मेरा जो, जो अमाउंट है वो बढ़ के 21,500 हो गया है। और इसमें हमारे ड्रॉडाउन डेज जो हैं वो वो भी आपको यहाँ कहीं दिखाई देंगे, देखिए, क्योंकि हमने ड्रॉडाउन डेज के अगेंस्ट हमने जो है आ, वो ऑप्टिमाइज़ किया ही। देखिए maximum days in any drawdown, तो हमको जो हमने स्ट्रेटजी में देखा था 81 डेज, आपको याद है, यानी तीन महीने तक स्ट्रेटजी नेगेटिव में जा सकती थी। अब नहीं, अब सिर्फ जो है मैक्सिमम ड्रॉडाउन्स के डेज पंद्रह हो गए हैं, क्योंकि हमने स्ट्रेटजी को इस तरीके से ऑप्टिमाइज़ किया है कि हमारे ड्रॉडाउन्स भी रिड्यूस हो और प्रॉफिट भी इंक्रीज हो। तो हमारे ड्रॉडाउन आप देख सकते हैं कि 81 डेज़ की बजाय 15 डेज़ पे ऑप्टिमाइज हो गए हैं और हमारा प्रॉफिट जो है वो 21,500 के आसपास। अब इसमें जो है वो आपका पैसा कितना लग रहा है इफेक्टिवली आप देखेंगे तो ये चार दिन जो है वो आपके चार सौ रुपये के अंदर अंदर आपका एक लॉट हो जा रहा है। मंडे को जो है वो आपकी दोनों स्ट्रेटजी रन कर रही है तो उस दिन आपका आठ सौ रुपये के आसपास। तो इफेक्टिवली आप ये देखें कि 400 से 800 रुपये आप लगा के, यानी सिर्फ एक दिन 800 बाकी दिन 400, आप एक साल में जो है वो इक्कीस हज़ार रुपये। और ये जो है, है ये स्लिपेजेस ये ज़ीरो के साथ है, मैं दो परसेंट पे कैलकुलेट करता हूँ तो वो दो परसेंट भी लगा लेते हैं तो भी आपका अट्ठारह परसेंट है। कुछ लोग बोलते हैं नहीं सर स्लिपेज उससे भी ज़्यादा आते हैं, तो तीन परसेंट भी आप कीजिए तो भी सोलह परसेंट। अगर कोई बहुत ही स्ट्रांग वो बोलता है कि पाँच परसेंट भी अगर आप स्लिपेजेस पाँच परसेंट समझ रहे हो वो भी आप लगा लो, ठीक है, पाँच परसेंट स्लिपेज लगा लिए, सारे टैक्सेस लगा लिए, तो भी आप देखो कि चार सौ रुपये की स्ट्रेटजी पे अगर आपको साल में तेरह हज़ार रुपये बन सकता है तो क्यों नहीं। तो ये जो है दोस्तों ये strategies मैंने आपको बताई हैं। फिर मैं आपको बता दूं ये Algo Test पे आप सारे बैक टेस्ट खुद कीजिए, एज इट इज़ मत फॉलो कीजिए। हाँ, आपको देखने के लिए पीडीएफ चाहिए होगा तो आप कमेंट में बोलिए, मैं आपको पीडीएफ जो है वो मैं भेज दूंगा, उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्लीज़ उसको एज इट इज़ यूज़ मत करो, अपने बैक टेस्ट करो, है, फिर उसको चाहिए तो फॉरवर्ड टेस्ट करो और फिर आप उसको इम्प्लीमेंट करो। और ध्यान रखो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए इसका मतलब क्या है। कई लोग जो हैं चार दिन पाँच दिन छः दिन टेस्ट करते हैं और बोलते हैं सर नहीं ये स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही है, क्योंकि उसके नंबर ऑफ ड्रॉडाउन डेज जो हैं वो अभी देखिए ये 81 थे, अभी यहाँ पे हमने रिड्यूस करके 25 किया, मतलब 25 दिन कंटिन्यूस ये एक बार जो है वो लॉस में गई होगी। वो 25 दिन कौन से हो सकते हैं, या तो ये वाले होंगे या ये वाला होगा या ये वाला होगा, इन तीनों में से कोई एक जो है वो 25 दिन का ड्रॉडाउन होगा। तो ये ऐसा हो सकता है, लेकिन ओवर द पीरियड एक साल में ये आपको जो है वो वो, वो प्रॉफिट दे के जाएगी। ये ये आपको बैक टेस्ट बता रहा है, इसमें किसी का क्लेम नहीं है, आपने खुद ने बैक टेस्ट करना है, फॉरवर्ड टेस्ट करना है और फिर इस स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट करना है। और एग्जीक्यूशन वगैरह के सेटअप एग्जीक्यूशन कैसे होता है उसके भी मैंने सारे वीडियो बनाए हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और अगर आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करें तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपका जो है वो क्या आउटपुट रहा, क्या रिजल्ट रहा, मैं ज़रूर सुनना चाहूँगा। मैंने इसको थोड़ा सा टेस्ट किया है कुछ दिन के लिए और मुझ, मुझे रिजल्ट ठीक मिले हैं, लेकिन मैं कोई इस पर कमेंट नहीं कर रहा हूँ। आप खुद बैक टेस्ट करें, फॉरवर्ड टेस्ट करें और फिर लाइव आप जाके इस स्ट्रेटजी को यूज़ करें। तो आई होप आपके लिए वीडियो अच्छा रहा हो। अगर अच्छा रहा हो और आप भी Algo Test में अकाउंट बनाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको 25% एक्स्ट्रा क्रेडिट मिलेंगे जब भी आप पहली बार उसमें कुछ भी बाय करेंगे। तो that is it, thank you very much, have a good day, bye bye.